तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग Mean value theorem को स्टार्टिंग करने वाले हैं और Mean value theorem में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Rolles Theorem के ऊपर। यानी आज का जो टॉपिक है हमारा क्या है, Mean value theorem, और इसको हम लोग शॉर्टकट में एम वी टी भी लिखते हैं, ठीक है। और हमारा जो फर्स्ट थ्योरम है वह है Rolles Theorem। इसका स्टेटमेंट कुछ इस प्रकार से है, if a function f of x defined on closed interval a b is such that it is. देखिए कोई अगर फंक्शन एफ ऑफ एक्स है और अगर वह क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर डिफाइंड है तो देखिए फर्स्ट बात क्या होना चाहिए, एफ ऑफ एक्स को कंटिन्यूस होना चाहिए क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर, एफ ऑफ एक्स को डेरिवेबल होना चाहिए ओपन इंटरवल ए बी पर, ओपन इंटरवल। और देखिए ओपन इंटरवल को या तो ऐसे लिखा जाता है या फिर ओपन इंटरवल को ऐसे भी लिखा जाता है, आप ऐसे भी ओपन इंटरवल को लिख सकते हैं, या तो आप ऐसे लिखें या फिर ऐसे। और तीसरा कंडीशन क्या होगा कि एफ ऑफ ए बराबर एफ ऑफ बी होगा। तो ये हुआ Rolles Theorem का कंडीशन। और अगर ये तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तब क्या होगा कि then there exist at least one real number c belongs to open interval a b such that f dash c बराबर क्या होगा, जीरो। बात समझ रहे हैं, इस चीज पर आपको फोकस रखना है। चलिए मैं थ्योरम का आपको फिर से समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए एफ ऑफ एक्स आपके पास क्या है, कोई एक फंक्शन है जो डिफाइंड है क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर, और first condition f of x अगर हमारा कंटिन्यूस होता है क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर, दूसरा कंडीशन एफ ऑफ एक्स अगर हमारा डेरिवेबल होता है ओपन इंटरवल ए बी पर, और एफ ऑफ ए बराबर अगर एफ ऑफ बी होता है, तब हम लोग क्या बोलेंगे, then there exist at least one real number. तब क्या होगा, ओपन इंटरवल ए बी में एक ऐसा रियल नंबर एग्जिस्ट करेगा जब हम लोग एफ डैश सी करेंगे तब क्या होगा, जीरो होगा। बात समझ रहे हैं, यानी एक ऐसा रियल नंबर सी एग्जिस्ट करेगा, उस केस में क्या होगा, अगर हम लोग जो एफ ऑफ एक्स है उसका अगर हम लोग डेरिवेटिव करें फर्स्ट टाइम और एक्स बराबर सी पुट करें तो वो क्या आएगा, जीरो आएगा। Rolles Theorem यही हमको कहता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसके थ्योरम को प्रूव करेंगे, फिर हम लोग इसके मतलब जो इसका ज्योमेट्रिकल अप्रोच होगा वह क्या होगा, यानी ज्योमेट्रिकल कंडीशन के ऊपर हम लोग बात करेंगे, फिर हम लोग इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब हम लोग इसको प्रूव करते हैं। प्रूफ, प्रूफ देखिए सबसे फर्स्ट देखिए ये चीज यहाँ से यहाँ तक ये तीन चीज हमको दिया गया है, वन टू थ्री, ये तीन कंडीशन दिया गया है और हमको ये प्रूव करना है एफ डैश सी बराबर जीरो। तो इसके लिए हमको क्या करना होगा, एक बार f dash c greater than equal zero prove करेंगे और f dash c less than equal zero proof करेंगे, और इससे और इससे देखिए इनइक्वलिटी का कंडीशन नहीं होता है, बात समझ रहे हैं। तब यहाँ से इक्वेशन इसको वन मानेंगे, इसको टू मानेंगे, तो यहाँ से हमको मिल जाएगा एफ डैश सी बराबर जीरो। बात समझ रहे हैं, इस प्रकार का हमको यहाँ पर अप्रोच लेके चलना है। तो फर्स्ट बात यहाँ पर हमको दिया है कि since the function, since The function f of x is continuous, f of x is continuous on closed interval a b. बात समझ रहे हैं? देखिए सी टी एस मतलब कंटिन्यूअस, मैं हर जगह पर आपको बोल रहा हूँ कि यहाँ पर हमारा जो फंक्शन एफ ऑफ एक्स है वो क्या है, कंटिन्यूअस है। और देखिए मैंने आपको थ्योरम पढ़ाया था, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होता है किसी क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर तब वो क्या होगा, बाउंडेड होगा। और जब अगर वो बाउंडेड होगा तो वो क्या होगा, उसके बाउंड्स को अटेंड करेगा, यानी उसका सुप्रीमम भी होगा और उसका इन्फीमम भी होगा। तो हम लोग यहाँ से बोल सकते हैं कि then, then it is bounded, then it is bounded on A B. तब यह क्या होगा, क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर क्या होगा, बाउंडेड भी होगा। And, and attains, and attains its bounds on closed interval A B. बात समझ रहे हैं हम? चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं। लेट हमने एक स्मॉल एम मान लिया जो हमारा इन्फीमम ऑफ एफ है, और हमने एक कैपिटल एम मान लिया जो हमारे क्या है, सुप्रीमम ऑफ एफ है। बात समझ रहे हैं? एक हमने स्मॉल एम लिया, स्मॉल एम क्या है हमारा, इन्फीमम ऑफ एफ है, और हमने कैपिटल एम लिया जो हमारा सुप्रीमम ऑफ एफ है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमारा जो फंक्शन है वह क्या है, बाउंडेड है। किसमें बाउंडेड है? क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर बाउंडेड है। या बाउंडेड क्यों हुआ? क्योंकि जो फंक्शन एफ ऑफ एक्स है वो हमारा कंटिन्यूअस है क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर, इसीलिए। ठीक है, तो चलिए, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं, देखिए जो सुप्रीमम इन्फीमम का जो डेफिनेशन होता है, इस चीज़ से हम लोग लिख सकते हैं कि जो ये एम होगा ये लेस देन इक्वल होगा f of x less than equal m होगा, और ये एम हमारे क्या है, infimum of f of x या फिर एफ है, और ये जो एम है यह सुप्रीमम ऑफ एफ या फिर supremum of f of x है। इसको हमने मान लिया equation one for all x कहाँ से बिलोंग कर रहा है, क्लोज्ड इंटरवल ए बी से। बात समझ रहे हैं? चलिए यहाँ तक तो हो गया। अब हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, then there exist, there exist कोई दो एलिमेंट लिया सी और डी, और ये कहाँ से लिया हमने, क्लोज्ड इंटरवल ए बी से। क्लोज्ड इंटरवल ए बी से हमने कोई दो पॉइंट ले लिया, एक सी लिया और एक डी लिया। ठीक है, एक सी लिया और एक डी लिया, और सच that, such that, यानी देखिए हम ये जो क्लोज्ड इंटरवल ए बी है इस पर हमको कोई दो पॉइंट ऐसा मिलेगा कि एक पॉइंट पर वह सुप्रीमम वैल्यू देगा यानी सबसे हाईएस्ट वैल्यू देगा, और एक पॉइंट पर इन्फीमम वैल्यू यानी सबसे लीस्ट वैल्यू देगा। बात समझ रहे हैं? अब हम लोग मान के चले कि सी पॉइंट पर यह सुप्रीमम वैल्यू दे रहा है यानी एफ ऑफ सी बराबर हमने मान लिया कैपिटल एम, एंड जो ये डी लिया इस पर हम मान के चल रहे हैं सबसे कम वैल्यू यानी इन्फीमम वैल्यू दे रहा है, इसलिए हमने इसको लिया इन्फीमम एम और इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन टू। बात समझ रहे हैं? दस वी हैव, दस वी हैव. जैसे यहाँ पर हमने लिखा m less than equal to f of x less than equal to capital M, तो ये जो स्मॉल एम है इसका वैल्यू क्या है, एफ ऑफ डी है, तो यहाँ से हमने इसको एफ ऑफ डी बैठा सकते हैं। F of D less than equal to f of x को हमने एज इट इज छोड़ दिया, ठीक है। और ये जो कैपिटल एम है, कैपिटल एम की जगह पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, एफ ऑफ सी, और इसको हमने यहाँ पर लिख दिया एफ ऑफ सी, और इसका हमने नाम दे दिया equation number three for all x belongs to closed interval A B, ठीक है। यहाँ तक हमने कर दिया, आप समझ रहे हैं। अब चलिए, अब हम लोग यहाँ पर दो प्रकार का केस कंसिडर करके काम करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे फर्स्ट हम लोग देखते हैं case one. Case one, case one में हम लोग क्या लेके चल रहे हैं कि लेट ये जो छोटा एम है और जो बड़ा एम, यानी जो इन्फीमम ऑफ एफ है और जो सुप्रीमम ऑफ एफ है दोनों इक्वल है, इस प्रकार हम लोग मान के चल रहे हैं। तो from one, from one, from one, तो वन से हम लोग देख रहे हैं वन। अब ये और ये दोनों एम क्या है, बराबर है, यानी यहाँ पर दोनों एम बराबर है, यानी एफ ऑफ एक्स बराबर या तो आएगा स्मॉल एम या फिर एफ ऑफ एक्स बराबर आएगा कैपिटल एम, तो दोनों में से आप कुछ भी आप लिख सकते हैं। Then from one we obtain, we obtain, तो एफ ऑफ एक्स बराबर हम यहाँ पर स्मॉल एम भी लिख सकते हैं या फिर कैपिटल एम, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। For all x belongs to A B, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आप एम और एम दोनों इक्वल लिया ना, छोटा एम और बड़ा एम दोनों को इक्वल लिया, यानी ये एम और ये एम दोनों आपस में बराबर है, तो एफ ऑफ एक्स बराबर आप या तो बड़ा एम लिख लीजिए या फिर एफ ऑफ एक्स बराबर आप छोटा एम लिख लीजिए। अगर आप एफ ऑफ एक्स बराबर छोटा एम लिखते हैं फिर भी चलेगा, और अगर आप बड़ा एम लिखें फिर भी चलेगा। तो यहाँ से अगर इसको हम लोग फर्स्ट टाइम डिफ्रेंशिएट करें तो क्या हो जाएगा, एफ डैश एक्स। तो एफ डैश एक्स देखिए ये एम हमारे क्या होगा, कोई एक कांस्टेंट ही आएगा, कोई एक रियल नंबर, कोई एक वैल्यू आएगा जो कांस्टेंट होगा, और कांस्टेंट को अगर हम लोग डिफ्रेंशिएट करें तो क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा for all x belongs to A B, ठीक है। तो दस द थ्योरम इज ट्रू, क्योंकि एफ डैश एक्स बराबर जीरो, हमको यहाँ पर एफ डैश सी बराबर जीरो आना चाहिए ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, एफ डैश एक्स बराबर जीरो आ गया। आप अब किसी भी पॉइंट पर आप यहाँ पर सी पॉइंट पर देख लीजिए ना, तो क्या आएगा, जीरो आएगा। क्योंकि फॉर ऑल, फॉर ऑल यानी क्लोज इंटरवल ए बी के सारे पॉइंट पर क्या हो रहे हैं, ये जीरो हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं thus the theorem is true, thus the theorem is true. बात समझ रहे हैं, केस वन के लिए थ्योरम क्या हो गया, ट्रू हो गया। और आप चाहे तो यहाँ पर अगर कैपिटल एम भी लिख देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर एफ ऑफ एक्स बराबर आप कैपिटल एम लिखते हैं तो एफ डैश एक्स बराबर क्या होगा, जीरो ही होगा, यानी थ्योरम हमारा ट्रू ही होगा। बात समझ रहे हैं। तो दोनों केस में आप जो भी केस में लेके चले दोनों में सेम ही होगा। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं केस टू। देखिए केस वन में हमने दोनों को इक्वल लेके चला, बात समझ रहे हैं, स्मॉल एम और कैपिटल एम दोनों को हमने इक्वल लेके चला, यानी इन्फीमम ऑफ एफ और सुप्रीमम एफ को हमने इक्वल लेके चला था। अब जो केस टू है इसमें हमने दोनों को अलग अलग लेके चल रहे हैं, यानी small m not equal to capital M. बात समझ रहे हैं, small m not equal to capital M. और एक चीज हमको शुरू से ही गिवन है, since f of a equals to f of b, ये गिवन है, गिवन इन स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट्स में हमको गिवन है, आप देख सकते हैं जो थर्ड कंडीशन होता है ना एफ ऑफ ए बराबर एफ ऑफ बी, तो ये चीज़ हमको गिवन था, इस चीज़ को हमने यहाँ पर लिख लिया। और एंड अभी हमने क्या लेके चला कि जो ये दोनों आपस में इक्वल नहीं होंगे, यानी m not equal to m। बात समझ रहे हैं, दोनों आपस में क्या है, इक्वल नहीं है। अब ये इक्वल नहीं है, अब देखिए एम और एम ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है, यानी कि हमारा क्या होगा, ये दोनों डिफरेंट होंगे। अब दोनों समान नहीं है, इसका मतलब क्या होंगे, दोनों डिफरेंट होंगे। So at least at least one of the, so at least one of the number, one of the number m and m is different from, different from f of a and f of b। बात समझ रहे हैं? चलिए देखिए, अब m not equal to m है, यानी इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें एक ना एक एलिमेंट डिफरेंट है ही, तभी ना नॉट इक्वल टू हुआ। तो so at least one of the number m and m is different from f of a and f of b, यानी एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी में से एम और जो स्मॉल एम है, जो स्मॉल एम है और कैपिटल एम है, ये दोनों क्या होंगे, इसमें एक ना एक नंबर आपके क्या होंगे, डिफरेंट होंगे ही होंगे। तो चलिए यहाँ तक हो गया। अब देखिए हम लोग आगे का अप्रोच किस प्रकार से करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग मान के चल रहे हैं कि सपोज डिफरेंट जब होंगे तो हम लोग मान के चल रहे हैं कि सपोज, सपोज हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं कि जो कैपिटल एम है नॉट इक्वल टू क्या है, एफ ऑफ ए है, डिफरेंट है। अब जैसे हम लोगों ने मान के चला है, हम लोग शुरू से क्या मान के चल रहे हैं कि जो स्मॉल एम है, small m not equal to क्या है, capital not equal to small m not equal to capital M, और यहाँ पर कैपिटल एम क्या है, not equal to f of a है, और एफ ऑफ ए बराबर क्या है, एफ ऑफ बी है। देखिए शुरू में ही गिवन है, एफ ऑफ ए बराबर क्या है, एफ ऑफ बी है। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि एम क्या होगा, नॉट इक्वल टू क्या होंगे, एफ ऑफ बी। जब ये एफ ऑफ ए के बराबर नहीं हो रहे हैं तो आसानी से हम बोल सकते हैं कि यह एफ ऑफ बी के भी बराबर नहीं होंगे। यानी यहाँ से हमारा क्या निकल गया कि m not equal to f of a and m not equal to f of b. देखिए m not equal to m हमने लेके चला और m हमने बोला कि not equal to f of a है, तो और एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी क्या है, दोनों आपस में बराबर है। अगर m not equal to f of a है तो m not equal to f of b भी होगा, क्योंकि एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी दोनों क्या है, समान है ना। तो अगर एफ ऑफ ए एम के बराबर नहीं है तो एफ ऑफ बी भी क्या होंगे, एम के बराबर नहीं होंगे। तो यहाँ से हमको ये चीज मिल गया, यानी m not equal to f of a and m not equal to f of b। अब देखिए m के वैल्यू को हमने यहाँ से फाइंड किया है। चलिए मैं आपको m का वैल्यू दिखाता हूँ। M बराबर क्या है, एफ ऑफ सी है, ये हमने इक्वेशन टू में फाइंड किया है। तो चलिए यहाँ से हम लोग लिखते हैं ना, F of c क्या है, एम के बराबर है, तो एम के बदले हम लोग क्या लिख सकते हैं, f of c not equal to f of a and f of c not equal to f of b. हमने किसका यूजिंग किया, टू का, तो लिख देते हैं यूजिंग टू, यूजिंग टू। हमने यहाँ पर इक्वेशन नंबर टू का यूज किया इसलिए हमने लिखा। और यहाँ पर हम लोग एक चीज दे रहे हैं, where c belongs to closed interval a b, और जो हमने सी को लिया है, ये जो सी है, इस सी को हमने कहाँ से लिया है देख लीजिए, सी और डी हमने क्लोज्ड इंटरवल ए बी से लिया था, तो हमने उस चीज़ को यहाँ से लिख दिया, ठीक है। फ्रॉम एबव, फ्रॉम एबव, चलिए थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए अब f of c not equal to f of a है, इसका मतलब क्या हुआ, c not equal to a होगा, एंड यहाँ से f of c not equal to f of b है, तो यहाँ से c not equal to b होगा, where c belongs to closed interval a b. इस चीज़ को भी हम लोग लिख सकते हैं। अब हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि सी को हमने कहाँ से लिया है, क्लोज्ड इंटरवल ए बी से लिया। या अब इसका मतलब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर देखिए थोड़ा सा समझा देता हूँ, जैसे थोड़ा मैं यहाँ पर रफ काम कर देता हूँ, रफ रफ में आपको मैं समझा देता हूँ। जैसे c belongs to closed interval a b है, इसका मतलब क्या हुआ, a less than equal to c और a less than equal to c less than equal to b, इस प्रकार से हुआ। यानी क्या हुआ, जैसे अगर इसको ग्राफिकली समझा जाए, अगर ये ए है और ये बी है तो सी मतलब क्या हुआ, ये भी हमारा आ रहा है और ये भी आ रहा है, इसका मतलब ये हुआ। लेकिन हम लोग यहाँ पर ये भी देख पा रहे हैं कि c not equal to A और c not equal to B है, यानी यह इक्वल नहीं है, यानी ए लेस देन, यहाँ पर इक्वल नहीं है, यानी ए लेस देन सी है, लेस देन बी है, इसका मतलब क्या हुआ, इस प्रकार से ए और बी, यानी ए और बी शामिल नहीं है, बाद बाकी जितने पॉइंट है सब शामिल है। बात समझ रहे हैं, यानी यहाँ पर इसका मतलब क्या हुआ, सारे ए से लेकर बी से लेकर जितने हैं ए और बी साथ में, और इसके सारे पॉइंट भी शामिल है, इसका मतलब ये हुआ। तो इसका मतलब ये हुआ, देखिए ये जो होता है ये हमारा क्लोज्ड इंटरवल का ये इस तरह से होता है, ये जो हुआ ये हमारा ओपन इंटरवल का हो गया, यानी हम यहाँ से बोल सकते हैं सी किस पर बिलोंग कर रहा है, ओपन इंटरवल ए बी पर। क्यों हुआ ऐसा, क्योंकि हम तो सी लिए हैं क्लोज इंटरवल ए बी से, लेकिन सी और सी ए के बराबर नहीं है और सी बी के बराबर नहीं है, यानी इसमें ये ए भी शामिल नहीं है और बी भी शामिल नहीं है, और इसके बीच के सारे पॉइंट शामिल है, और इसमें क्या होंगे कि ए भी शामिल है, बी भी शामिल है, और इसके बीच के सारे पॉइंट भी शामिल है। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं from above it is clear that, it is clear that, it is clear that C lies between, C lies between A and B, that is C belongs to open interval AB. बात समझ रहे हैं, C belongs to open interval AB. Thus C belongs to, अब ओपन इंटरवल आप चाहे तो ऐसे लिखें या फिर ओपन इंटरवल को देखिए, अब ओपन इंटरवल ए बी को ऐसे भी लिखा जाता है, तो बुक में अगर इस प्रकार से लिखा रहा है या इस प्रकार से लिखा रहे हैं तो इससे कंफ्यूज नहीं होने का है, ये दोनों सेम चीज़ है, ठीक है। चलिए इस प्रकार से हो गया, तो सी बिलोंग्स टू क्या हो जाएंगे, open interval a comma b and so by Given condition, given condition two. अब गिवन कंडीशन टू हमको जो दिया गया है, गिवन कंडीशन टू हमको क्या दिया गया है कि f of x is derivable, is derivable on open interval a b. बात समझ रहे हैं, एफ ऑफ एक्स क्या है, derivable on open interval a b, और यहाँ पर ए बी पर क्या है, डेरिवेबल है, और किस पॉइंट पर बात हो रहा है, सी पर। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि एफ डैश सी एग्जिस्ट हो जाएगा, एफ डैश सी एग्जिस्ट हो जाएगा, और एफ डैश सी एग्जिस्ट हो गया, इसका मतलब क्या हुआ कि एफ डैश सी किसके बराबर होंगे, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव के बराबर होंगे। बात समझ रहे हैं, ये, ये चीज होगा। एफ, एफ ऑफ एक्स, देखिए कंडीशन टू में हमारे क्या है, f of x is derivable on open interval a b, और ओपन इंटरवल ए बी पर यह डेरिवेबल हो रहा मान, अब यहाँ पर हम लोग मान के चलें कि सी बिलोंग्स टू क्या है, ओपन इंटरवल ए बी, यानी हम अभी मान के चल रहे हैं कि जो एफ ऑफ एक्स है वह सी पॉइंट पर डेरिवेबल हो रहा है, इसका मतलब एफ डैश सी एग्जिस्ट करेगा, और एफ डैश सी एग्जिस्ट किया इसका मतलब क्या होंगे, left hand derivative right hand derivative बराबर होंगे एफ डैश सी के। तो यहाँ तक हो गया, और इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर फोर, जैसे हमने वहाँ तक थ्री नाम दिया था, इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर फोर। अब फ्रॉम थ्री, थ्री को लेकर हम लोग चल रहे हैं, थोड़ा सा काम कर लेते हैं थ्री से। तो थ्री हमारे क्या था, थोड़ा एक बार देख लेते हैं। थ्री, थ्री कहाँ थ्री है, ये थ्री है हमारा, ये थ्री है। F of D less than equal to f of x less than equal to f of c, इस चीज़ को हम लोग लिख लेते हैं। क्या है, f of D less than equal to f of c, f of x less than equal to f of c, यही है हमारा इक्वेशन थ्री। और देखिए, और थोड़ा देख लेते हैं और एक बार, और यहाँ पर लिखा है for all x belongs to a b, इसको भी लिख लेते हैं for all x belongs to closed interval a b. अब देखिए, अब हम लोग सिर्फ इस टर्म को लेके चलेंगे, इधर एफ ऑफ एक्स है, f of x less than equal to f of c for all x belongs to close interval a b, तब यहाँ से एफ ऑफ एक्स ये प्लस एफ ऑफ सी, इधर आने से माइनस एफ ऑफ सी हो जाएगा, less than equal to zero for all, for all एक चीज़ यहाँ पर देख लीजिए, for all x belongs to a b है, ठीक है। चलिए यहाँ पर लिख देंगे for all x belongs to a b. चलिए यहाँ तक हो गया। अब देखिए इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर फाइव, इसका हमने क्या नाम दे दिया, इक्वेशन नंबर फाइव दे दिया। अब नाउ हम लोग बात करेंगे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के ऊपर। हमको क्या दिखाना है, मैंने तो आपको शुरू में ही बताया है कि हमको दिखाना क्या है। एक हमको दिखाना है f dash c greater than equal zero और एक दिखाना है f dash c less than equal zero. तो ये दोनों इक्वेशन से हम बोल सकते हैं कि एफ डैश सी बराबर जीरो। चलिए, और केस वन में जब हमने लेके चला एम बराबर एम लेके चला, तब तो ये हमने जीरो दिखाई दिया। अब बात करेंगे केस टू के ऊपर, ये केस टू के ऊपर बात हो रहा है। तो एल एफ डैश सी, देखिए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में हम किस प्रकार से लिखते हैं, limit x tends to c minus लिखते हैं, x tends to c minus लिखते हैं, f of x minus f of c upon x minus c, ठीक है। चलिए अब मैं आपको जो चीज़ दिखाऊंगा इस पर आपको ध्यान देना है।
अब यहाँ पर बात है कि हम यहाँ पर लेस देन इक्वल टू दें या फिर ग्रेटर देन इक्वल टू दें। तो चलिए एक note note that note that. अब जैसे यहाँ पर हमारा x belongs to C minus है, इसका मतलब हुआ x less than c। अब आप बोलेंगे सर इसका मतलब ऐसे क्यों हुआ, तो चलिए इसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। इसके ऊपर डिस्कस हम लोग कर लेते हैं किसी दूसरे पेज पर। एक हम लोग दूसरा पेज लेते हैं और इस चीज़ को डिस्कस कर लेते हैं। तो जिसे हमने एफ ऑफ एक्स कोई एक फंक्शन लिया और मान के चल रहे हैं कि एट एक्स बराबर सी पर यह क्या है, डेरिवेबल है। बात समझ रहे हैं? ऐसे में आपको समझ में नहीं आएगा तो आप मान के चलें एट एक्स बराबर सी, हमने मान लीजिए दस ले लिया। अब जब भी हम लोग डेरिवेबल फाइंड करते हैं तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर हमारा सी है, तो एक बार हम लोग इसको लेफ्ट साइड से अप्रोच करते हैं, एक बार राइट साइड से अप्रोच करते हैं। जो लेफ्ट साइड से अप्रोच करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं एल एच डी यानी लेफ्ट हैंडेड डेरिवेटिव, और इसको हम लोग बोलते हैं आर एच डी यानी राइट हैंडेड डेरिवेटिव। और जो एक्स होता है और लेफ्ट हैंडेड डेरिवेटिव में एक्स को हम लोग किससे रिप्लेस करते हैं, सी माइनस एच से, और एक्स को यहाँ पर रिप्लेस किया जाता है सी प्लस एच से। अब मान के चलिए एच क्या, एच हमारा एकदम छोटा से छोटा क्वांटिटी होता है। अभी कहने का मतलब एच बराबर मान लीजिए हम एक ले लिए, एच बराबर एक ले लिए, एच क्या ले लिया हमने, एक ले लिया। बात समझ, ऐसे एच बराबर का जो वैल्यू होता है zero point zero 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 one, यानी h tends to, h tends to क्या, जैसे मान लीजिए h, h tends to one, यानी यह वन नहीं है बल्कि वन के एकदम करीब है। तो एच बराबर अभी मान के चलिए हमने क्या ले लिया, वन ले लिया, ठीक है। अब एल एच डी, अब जैसे अभी एल एच डी फाइंड कर रहे हैं, एल एच डी, और एल एच डी मतलब क्या हुआ, x tends to c minus, x tends to c minus, इसका मतलब क्या हुआ, सी माइनस एच, इसका मतलब क्या हुआ, सी माइनस मतलब क्या हुआ, सी माइनस एच। अब सी का मान कितना है, देखिए सी का मान दस है, तो दस माइनस एच का मान अभी एक ही मान के चले, दस में एक गया तो क्या बचेगा, नौ। यानी देखिए यहाँ पर एक्स का वैल्यू कितना आ गया, नौ आ गया, और जबकि सी का वैल्यू कितना है, दस है। देखिए एक्स का वैल्यू आ गया नौ और सी का वैल्यू कितना है, दस है, तो इसका मतलब क्या हुआ, नौ लेस देन क्या हो जाएगा, टेन, इसका मतलब एक्स क्या हो जाएगा, लेस देन सी। बात समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं, एक्स लेस देन सी हो जाएगा। उसी प्रकार से जब हम लोग आर एच डी फाइंड करेंगे तो आर एच डी में क्या होगा, x tends to c plus, c plus मतलब क्या होगा, सी प्लस एच। अभी मान के चलिए सी का मान है दस और एच का मान अभी हमने एक ले लिया, तो दस और एक कितना हो, ग्यारह, यानी एक्स का मान कितना आ गया, ग्यारह, और एक्स का मान ग्यारह आ गया, सी का मान कितना है, दस है, तो जाहिर सी बात है ग्यारह ग्रेटर देन टेन, यानी क्या हो जाएगा, एक्स ग्रेटर देन सी। बात समझ रहे हैं, तो यहाँ से हमारा हुआ x less than c, x less than c क्यों हुआ आप समझ गए, तो यहाँ पर हमने इसीलिए लिखा एक्स लेस देन सी। चलिए मैं आपको और एक बार थोड़ा सा समझा देता हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। देखिए एफ ऑफ एक्स मान के चलिए एट एक्स बराबर सी पर क्या है, डेरिवेबल है, और हमने एक्स बराबर सी, सी का मान आप कुछ भी ले लीजिए ना, हमने अभी मान के चला कि दस ले लिया, और एक हमने एच बराबर कुछ ले लिया, वन ले लिया, एच बराबर क्या ले लिया, वन ले लिया, ठीक है। अब एल एच डी फाइंड करेंगे तो एल एच डी क्या होता है, x tends to c minus. अब सी माइनस मतलब क्या, एक्स को रिप्लेस करेंगे सी माइनस एच से, जब एक्स को हमने रिप्लेस किया सी माइनस एच से तो दस माइनस वन बराबर नौ, अब एक्स का वैल्यू आया नौ, सी का वैल्यू है दस, तो जाहिर सी बात है नौ नौ छोटा होगा दस बड़ा होगा, इसलिए हमने लिखा नौ लेस देन एक्स यानी एक्स लेस देन सी, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे तो x tends to c, c plus, c plus मतलब क्या, सी प्लस एच, सी का मान दस, एच का मान एक, तो दस और एक ग्यारह, यानी एक्स का मान आया ग्यारह। तो सी बराबर दस है और एक्स बराबर ग्यारह, यानी ग्यारह क्या हो गया, दस से बड़ा हो गया, यानी ग्यारह ग्रेटर देन दस, यानी एक्स ग्रेटर देन सी। बात समझ दो ही तो कंडीशन हमको आना था तो आ गया। यानी पहला लेके चलेंगे एक्स लेस देन सी, तो वही हमने लिखा एक्स लेस देन सी। चलिए आपको समझ में आ गया। तो एक्स लेस देन सी है तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि एक्स अब प्लस सी है, इधर आने से माइनस सी लेस देन क्या हो जाएगा, जीरो। अब x minus c less than zero आ गया। अब लेस देन जीरो का मतलब होता है कि एक्स माइनस सी क्या है, हमारा नेगेटिव है। एक्स माइनस सी हमारा क्या है, नेगेटिव है। अब ये हमारा है नेगेटिव और ऊपर वाला हमारा देख लीजिए f of x minus f of c क्या है, लेस देन इक्वल टू क्या है, जीरो है, यानी ये भी नेगेटिव है और ये भी नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो गया। बात को समझिए, नहीं समझ आएगा तो कुछ नहीं होने वाला है। देखिए यहाँ पर क्या है आपका L f dash, L f dash c में क्या आया आपका f of x, f of x minus f of c upon x minus c आया, ठीक है। अब जैसे इक्वेशन फाइव को देखें तो f of x minus f of c क्या है, less than equal to zero है, यानी लेस देन इक्वल टू जीरो मतलब कब होता है लेस, जब ये नेगेटिव होगा, यानी ऊपर वाला वैल्यू हमारा क्या आ गया, नेगेटिव आ गया। चलिए नीचे वाला x minus less than zero, ये भी लेस देन जीरो कब होगा, जब नेगेटिव होगा, यानी नेगेटिव। और देखिए ऊपर में जैसे मान लीजिए आपका नेगेटिव है, नीचे भी नेगेटिव है, नेगेटिव समथिंग वैल्यू है, तो नेगेटिव नेगेटिव कट के आपका क्या बचेगा, पॉजिटिव बचेगा ना। तो पॉजिटिव वैल्यू है, पॉजिटिव वैल्यू क्या होता है, हमेशा ग्रेटर देन जीरो होता है, हमेशा क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो। तो ये जो होगा f of x minus f of c upon x minus c, ये हमेशा क्या होगा, greater than equal to zero हो जाएगा। ये क्या होगा, हमेशा greater than equal to zero हो जाएगा। हमने यहाँ पर क्या किया, यूजिंग फाइव और इसको इस यूजिंग मतलब हमने इक्वेशन नंबर फाइव का और इस चीज़ का यूजिंग किया तो ये हमको मिल गया, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग को क्या पता चला कि एल एफ डैश सी जो है, एल एफ डैश सी जो है वह ग्रेटर देन इक्वल टू क्या आ गया, जीरो आ गया। अब देखिए एल एफ डैश सी, देखिए एल एफ डैश सी बराबर क्या है, एफ डैश सी, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं एल एफ डैश सी के बदले f dash c greater than equal to zero, ठीक है। और ये हमने कहाँ से लिखा, इक्वेशन फाइव से, तो इक्वेशन, इक्वेशन फोर है, इक्वेशन फोर से यूजिंग फोर, यूजिंग फोर, यूजिंग फोर में क्या है, एल एफ डैश सी बराबर क्या है, एफ डैश सी, दोनों आपस में क्या है, बराबर है। तो एफ डैश सी क्या आ गया, greater than equal to zero, इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर ए, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं आगे, अब हम लोग बात करेंगे आर एफ डैश सी के ऊपर। अब हम लोग बात करते हैं आर एफ डैश सी के ऊपर, आर एफ डैश सी के ऊपर। तो आर एफ डैश सी के ऊपर बात करेंगे तो ये हो जाएगा आपका लिमिट एक्स टेंड्स टू, अब सी प्लस हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका f of x minus f of c upon x minus c. अब जैसे सी प्लस हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, चलिए यहाँ पर नोट दैट हम लोग लिख देते हैं पहले ही, नोट that, note दैट ये सब जो ऊपर में था ये सब आपको नहीं लिखने की जरूरत। आर एफ डैश सी से हम लोग देख रहे हैं तो नोट दैट, देखिए आपको एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देना है, जैसे x tends to c plus है, यहाँ पर क्या है x tends to c plus है, और जब सी प्लस होता है तो क्या होता है, एक्स ग्रेटर देन सी होता है, एक्स ग्रेटर देन सी होगा। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं तो एक्स अब प्लस सी इधर से minus c greater than zero, अब x minus c greater than zero, इसका मतलब ये जो वैल्यू आया क्या है, पॉजिटिव वैल्यू है, ये क्या है, पॉजिटिव है। अब ये पॉजिटिव है और ये आपका देखिए ऊपर वाला नेगेटिव था, क्योंकि यूजिंग फाइव, अगर फाइव अगर आप देखें f of x minus f of c क्या है, लेस देन इक्वल जीरो, यानी ये नेगेटिव है और और नीचे वाला क्या आ गया पॉजिटिव, यानी ऊपर वाला आपका नेगेटिव नीचे वाला पॉजिटिव, तो नेगेटिव और पॉजिटिव क्या होता है, नेगेटिव ही होता है। नेगेटिव आएगी नहीं हमेशा क्या होगा, लेस देन इक्वल टू क्या होंगे, जीरो होंगे। बात समझ रहे हैं, क्या होंगे, less than equal to zero होंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ से हम लोग इस चीज़ को क्या लिखेंगे, less than equal to zero ये, और हमने इसका यहाँ पर किसका यूजिंग किया, यूजिंग फाइव, फाइव का यूज किया और इसका यूज किया, तो यहाँ से हमको ये चीज़ मिल गया, यानी हमको आर एफ डैश सी बराबर कितना मिल गया, लेस देन इक्वल जीरो, क्या मिला, लेस देन इक्वल टू जीरो मिला। तो इसी हमने लिखा लेस देन इक्वल जीरो। और देखिए आर एफ डैश सी किसके बराबर है, एफ डैश सी के बराबर है, f dash c R f dash c के बराबर है, यानी इक्वेशन फोर से हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, एफ डैश सी। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे, f dash c less than equal zero using four, using four, चूंकि एफ डैश सी किसके बराबर है, आर एफ डैश सी के बराबर है, तो इस प्रकार से हमने यूज यूजिंग फोर, फोर का यूज करके ये चीज़ हमने कर दिया और इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर बी, ठीक है। अब देखिए, अब जैसे कि यहाँ तक हो गया, अब from A and B, A और बी से देखें तो ए में हमारे क्या आया था, आप ए को देख लीजिए, यहाँ पर आपका ए है, ए क्या आया था, f dash c greater than equal to zero, f dash c greater than equal to zero and equation B क्या आया, f dash c less than equal to zero, f dash c less than equal to zero. और देखिए for all c belongs to क्या है, open interval a b, for all c belongs to open interval a b. तो यहाँ से हमने एफ डैश सी और ये हमारा less than equal greater than equal zero है और ये लेस देन इक्वल जीरो है, तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं एफ डैश सी बराबर जीरो। आप समझ रहे हैं, ये दोनों इक्वेशन से हम लोग क्या बोल सकते हैं, एफ डैश सी बराबर zero for all, for all c belongs to open interval a b. बात समझ रहे हैं, और यही हमारा कंप्लीट प्रूफ है। This is the complete proof of the theorem, और ये हमारे थ्योरम का कंप्लीट प्रूफ है। तो आशा करता हूं कि ये थ्योरम आप समझ गए। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग बात करते हैं geometrical interpretation of Rolles theorem, ठीक है। यानी जो Rolles Theorem का जो जियोमेट्रिकल मीनिंग क्या होता है, इसके बारे में अभी हम लोग बात करने वाले हैं। तो जैसे अभी मैंने आपको Rolles theorem कुछ इस प्रकार से समझाया कि अगर आपके पास एफ ऑफ एक्स कोई फंक्शन है जो डिफाइंड हो क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर, तब क्या है, देखिए कुछ कंडीशन दिया है कि एफ ऑफ एक्स अगर हमारा कंटिन्यूस हो क्लोज्ड इंटरवल ए बी पर, एफ ऑफ एक्स हमारा डेरिवेबल हो ओपन इंटरवल ए बी पर, और एफ ऑफ ए बराबर एफ ऑफ बी हो, ठीक है, तब क्या होगा, इसमें हमको कोई एक ऐसा रियल नंबर मिलेगा ओपन इंटरवल ए बी में कि एफ डैश सी बराबर क्या होंगे, जीरो होंगे। और देखिए एफ डैश सी जो होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं टेंजेंट लाइन। क्या बोलते हैं, टेंजेंट लाइन। अब जैसे एफ डैश सी बराबर जीरो, अब देखिए जीरो कब मिलेगा, यानी कभी भी हम लोग ग्राफ बनाएंगे तो उसका मतलब कट पॉइंट मिलेंगे। जब उसको, जब उस ग्राफ का कट पॉइंट मिलेगा उसी पॉइंट पर उस फंक्शन का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। तो जैसे यहाँ पर एफ डैश सी बराबर जीरो है, तो जो Rolles Theorem का जो ज्योमेट्रिकल मीनिंग जो कहता है कि जो इसका टेंजेंट लाइन जो होगा वह पैरेलल होंगे एक्स एक्सिस के। बात समझ रहे हैं, इसके जो टेंजेंट लाइन होंगे वह किसके पैरेलल होंगे, एक्स एक्सिस के। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं किस प्रकार से होता है, ग्राफिकली भी बात कर लेंगे कि geometrical interpretation of Rolle's theorem. Geometrical Rolle's theorem says that between two points A and B on the graph of F there exist at least one point C. उसके बीच क्या होगा, एक एटलीस्ट वन पॉइंट हमारा सी मिलेगा, where the tangent is parallel to x axis, जहाँ पर टेंजेंट क्या होंगे, पैरेलल होंगे एक्स एक्सिस के। तो चलिए मैं आपको ग्राफिकली समझा देता हूँ कि ग्राफिकली क्या कह रहा है। तो ठीक है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ड्रॉ करके। जो जैसे ये मान लीजिए हमारा एक्स एक्सिस है और ये जैसे मान के चलिए हमारे क्या है, वाई एक्सिस है, बीच में हमारे क्या है, ओरिजिन है, ये ओरिजिन है, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है। क्या कह रहा है, कोई दो पॉइंट, एक पॉइंट ए और एक पॉइंट बी, ठीक है। तो चलिए मान के चलते हैं हमने यहाँ पर एक पॉइंट लिया और यहाँ पर हमने दूसरा पॉइंट लिया, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मान के चल रहे हैं कि हमने यहाँ पर x बराबर a ले लिया और यहाँ पर x बराबर हमने b ले लिया, और अगर इसका कोऑर्डिनेट देखा जाए, ठीक है, यानी x का वैल्यू a है तो y का वैल्यू क्या होगा, जीरो, यानी a zero है और ये आपका b zero है। बात समझ रहे हैं। तब क्या होंगे, तो चलिए जैसे इसको अगर हम लोग देखें इस प्रकार से इस ग्राफ को, तो इसके बीच में कोई एक हमको पॉइंट मिलेगा C, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। अब देखिए, अब यहाँ पर जो टेंजेंट होंगे, यहाँ पर जो टेंजेंट होंगे, अब जैसे यहाँ पर x बराबर a है, यानी देखिए इस चीज़ को अगर हम लोग इस प्रकार से बनाएं अब यहाँ पर जैसे x बराबर a है तो यहाँ पर पॉइंट हो गया a, और यहाँ पर जैसे x, यहाँ पर जैसे x बराबर a है तो ये पॉइंट हुआ हमारा a, और जैसे x बराबर b है तो ये पॉइंट मान के चलते हैं कि यहाँ पे जो पॉइंट होंगे ये हमारे क्या होंगे b, और यहाँ पर मान लीजिए हमको कोई एक पॉइंट मिला c, ठीक है। तो ये जो हमारे ये जो देखिए ये जो टेंजेंट है, ये जो टेंजेंट है वह किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। बात समझ रहे हैं, ये जो टेंजेंट है ये हमारे क्या है, सी पॉइंट कोई है, ये हमारे क्या है, सी पॉइंट है। ये जो ये जो पॉइंट है यह क्या है, हमारे पैरेलल है एक्स एक्सिस के। अब जैसे कि ये हमारा x बराबर a हमने लिया, यानी इसका कोऑर्डिनेट क्या है, a है और जीरो है, और x बराबर b है तो इसका कोऑर्डिनेट क्या है, b है और जीरो है। तो यहाँ पर ये जो मिला हमको ग्राफ में, तो देखिए x का मान तो यही रहेगा, जबकि y का मान क्या हो जाएगा, f of a हो जाएगा। क्या हो जाएगा, f of a हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो वैल्यू हमको मिला यहाँ से, तो x का वैल्यू आपको यहाँ पर क्या था, b था, तो ये b ही रहेगा और y का वैल्यू मिल जाएगा f of b। क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि देखिए y बराबर हमारे क्या होता है, f of x होता है, बात समझ रहे हैं ना, इसीलिए। और यहाँ पर देखिए ये जो टेंजेंट है, टेंजेंट जो है, टेंजेंट किस किसको बोलते हैं, जो छू के पार हो जाता है, तो इसी को टेंजेंट बोलते हैं। जो टेंजेंट है वो किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के। आप जब आपने इस प्रकार से लिया, जब इसको आपने इस प्रकार से डिवाइड किया, यानी जब आपने टू पॉइंट लिया, एक पॉइंट और एक पॉइंट, टू पॉइंट लिया, अगर आप एक से ज़्यादा पॉइंट लेते हैं तो चलिए अगर इसके लिए ग्राफ ड्रॉ करना पड़े तो कुछ इस प्रकार से ग्राफ ड्रॉ करेंगे। ये हमारा इधर हमारा हो जाता है एक्स एक्सिस, ये हमारा वाई एक्सिस, ये हमारा बीच में ओरिजिन, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग मान के चलते हैं कि ये हमारा हुआ एक्स बराबर ए। अब जो हमारा ग्राफ है कुछ इस प्रकार से जा रहा है, यहाँ पर जैसे गया, फिर ऐसे गया ग्राफ, ठीक है, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे करके ऐसे चल गया, ठीक है। मान के चलते हैं ऐसे हमारा ग्राफ चल गया, ये हमारा एक्स है। तो देखिए इस केस में, इस केस में कहाँ कहाँ कट गया, देखिए एक यहाँ पर, यहाँ पर इस प्रकार से इसको हमने मान ले लिया सी वन, फिर यहाँ पर एक, यहाँ पर ये सी टू, फिर एक यहाँ पर इसका नाम दे दिए सी थ्री, और एक यहाँ पर इसका नाम दे दिए सी। देखिए प्रतिच्छेद नहीं कीजिएगा, सिर्फ छू के निकल जाएगा, टच करेगा सिर्फ, ये हो गया सी फोर, बात समझ रहे हैं। और देखिए सी फोर, और जितने सारे हैं सब क्या है हमारे एक्स एक्सिस के पैरेलल है, ये भी एक्स एक्सिस के पैरेलल है, ये भी एक्स एक्सिस के पैरेलल है, ये भी एक्स एक्सिस के पैरेलल है, और ये भी एक्स एक्सिस के पैरेलल है। तो क्या कहता है कि जो टेंजेंट लाइन है ना, जो टेंजेंट होंगे वह पैरेलल होंगे किसके, एक्स एक्सिस के। बस यही कहता है Rolles Theorem का जियोमेट्रिकल मीनिंग। तो चलिए अब हम लोग आगे बात करेंगे लैग्रेंज थ्योरम के ऊपर। तो आज के लिए इतना ही, thank you.